सो हेलो एवरीवन, मेरा नाम Dhananjai है और आप channel देख रहे हैं PhysiFin। आगे बढ़ने से पहले सबसे रिक्वेस्ट होगा channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसमें मैं corporate finance और मार्केटिंग, सेल्स, ये सारी चीज़ें इन पे वीडियो बनाता हूँ। आज का छोटा सा टॉपिक है कि सेल्स Strategy में कैसे कैसे कुछ चीज़ों को मैं हम इंक्लूड करके अपने अपनी कंपनी का, अपने प्रोडक्ट का सेल्स बढ़ा सकते हैं। सेल्स में याद रखिएगा हमेशा एक नीड क्रिएट करनी पड़ती है और अपने आइटम को डिफरेंशिएट करना पड़ता है। कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है, क्रिएटिविटी काफ़ी आ गई है, लोग बहुत क्रिएटिव हो रहे हैं, लोग बहुत अट्रैक्ट कर रहे हैं अपने कस्टमर को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से। आपको उनसे अपने आप को डिफरेंशिएट करना, अलग करना है पहली बात। और दूसरी बात यह होता है कि कस्टमर को आप एक नीड क्रिएट करिए। कस्टमर को वैल्यू तो देना ही पड़ेगा, because बिना वैल्यू दिए आपका कस्टमर रिपीट कस्टमर नहीं बनेगा, दोबारा नहीं आएगा। तो कस्टमर को अगर आपको रिपीट करवाना है अपने पास, कस्टमर को आपको वैल्यू देना होगा, उसके साथ साथ कस्टमर को सर्विस और उनको एक कंफर्ट देना होगा, उनको एक रियलाइज़ कराना होगा कि जो प्रोडक्ट आप उसे दे रहे हैं उससे अच्छा प्रोडक्ट कहीं और नहीं है, जिस पैसे में आप दे रहे हैं उससे सस्ता प्रोडक्ट कहीं और उसे मिलेगा नहीं, वैल्यू फॉर मनी है और उसको इसकी बहुत ज़रूरत है। नीड क्रिएट करना पड़ता है। अगर आप नीड नहीं क्रिएट करेंगे तो कभी भी वो खरीदेगा ही नहीं। आप एक कंघी बेच रहे हैं तो आप बताइए कि कैसे आपका बाल बिखर जाते हैं और कैसे आप इसके बिना आपकी पर्सनालिटी में फ़र्क पड़ जाता है। आप कहीं जा रहे हैं और आपका बिल्कुल हाथ से आपने बालों को अपने सही कर लिया, लेकिन वो एकदम कायदे से नहीं हुए और इसकी वजह से आपका इंप्रेशन सामने वाले पे काफ़ी बुरा पड़ सकता है। आप उसे हेयर जेल बे-, बेच रहे हैं, उसे बताइए कि भाई आप कहीं भी उतर के जा रहे हैं, थोड़ा भी इधर उधर हो गया तो आपको प्रॉब्लम है, आपको बहुत अच्छा आपकी पर्सनालिटी नहीं लगेगी और जेल लगाने से शाइन आ जाएगा और एकदम बिल्कुल आप जिस तरह से शीशे में सुबह देख के निकलेंगे अपने आप को, शाम को शाम तक वैसे ही रहेंगे। तो उसे नीड क्रिएट कर, करनी पड़े, करनी पड़ती है। नीड क्रिएट करने के साथ साथ आपको थोड़ा थ्रेट भी देना पड़ता है, यानी अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये, अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये। आप अपने बच्चे को किसी स्कूल में एडमिशन दिलाने जा रहे हैं तो वहाँ पर रिसेप्शन पर रिसेप्शनिस्ट बोल रही है कि मेरे यहाँ, आ, बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट कराया जाता है, केवल पढ़ाई नहीं कराई जाती है। तो यानी केवल पढ़ाई नहीं कराई जाती है बोल के उसने ये बताया कि सिर्फ पढ़ाई कराएंगे तो बच्चा आपका यही रहेगा, ओवरऑल डेवलपमेंट में आपका बच्चा लीडर बनेगा। केवल पढ़ाई ना कराए, कराई जाएगी, अ, केवल पढ़ाई नहीं कराई जाएगी ये बोल के उसने अगल-बगल के स्कूलों की बेइज्जती कर दी कि वहाँ तो सिर्फ पढ़ाई होती है। फिर उसने ये भी बोली कि हमारे यहाँ पढ़ाई भी बेस्ट होता है, हमारे यहाँ ओवरऑल डेवलपमेंट भी अच्छा होता है, स्पोर्ट्स में भी मेरा स्कूल बहुत आगे है, तो आपका थोड़ा इंटरेस्ट डेवलप होगा। और फिर फीस अगर बोल दिया कि फीस उसके इतना करने के बाद भी फीस नॉमिनल है, तो उसने आपको बेनिफिट दिला दिया, उसने आपको बताया कि आपको उतने पैसे में आपको वैल्यू फॉर मनी मिल रही है।
सिमिलरली अगर आप किसी मार्केट प्लेस में जाते हैं और कोई प्रोडक्ट वहाँ से खरीदते हैं, अगर वहाँ पे एक सेल्समैन ने बोला कि अरे अरे अभी ये प्रोडक्ट आया और इस पर ये सेल चल रहा है और उसका एक्चुअल प्राइस कुछ और है, उसको कट करके छोटा सा एक प्राइस दिया गया है, तो आपको लगता है कि एक फीलिंग आती है दिमाग में कि आपने ये ये प्रोडक्ट इतने सस्ते में ले लिया। और बोला उसने ये, अगर उस पर बोल दिया कि ये मैडम ये तो, या सर इसमें तो दो दिन का ऑफर है, इसके बाद ये ऑफर ख़त्म हो जाएगा, तो आप उनको नीड क्रिएट कर रहे हैं। दूसरा, आप उनको बेनिफिट बता रहे हैं। और उसके बाद एक और टेक्निक होती है सेल करने की कि बट यू आर फ्री. ये बट यू आर फ्री एक टर्म यूज कर लो कि जरिए मैं दिखाता हूँ लेकिन आप फ्री हैं, इसे आपका मन करे खरीदो या ना खरीदो। आप एक शॉप पे गए हो और पता चल रहा है कि कुछ साड़ियाँ हैं, कुछ कपड़े हैं जो बिल्कुल पैक्ड हैं, बहुत बढ़िया सील लगे हुए हैं। आप बोल रहे हो भैया आपका मन नहीं है लेने को, आप बोल रहे हो भैया नहीं नहीं ऊपर से दिखा दो, उसने पूरा फाड़ दिया उसको और दिखा दिया मैडम कोई बात नहीं, देखिए आप फ्री हैं ना लेने के लिए, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे उसने बोल दिया but you are free not to choose, आपको लगता है कि यार कोई बात नहीं चलो देख लेते हैं, कोई प्रेशर नहीं, अदरवाइज आपको प्रेशर होता आप देखते ही नहीं। अब काफ़ी हद तक चांस ये है कि उन सब में से एक आध आपको पसंद आ जाए, यानी प्रोबेबिलिटी जहां पे जीरो थी बाहर से देख के आपको जाने की, अब वो प्रोबेबिलिटी उस शॉपकीपर ने, उस सेल्समैन ने बढ़ा ली। तो सिमिलरली अगर आप किसी को एक एम्पैथी दे रहे हो, किसी को एक पावर दे रहे हो, उसकी तरफ जा रहे हो, तो वहां भी सेल की टेक्निक बढ़ जाती है। फॉर एग्जाम्पल किसी को डिस्काउंट ऑफर करना है, अगर आपको किसी को डिस्काउंट ऑफर करना है तो आप उसे डायरेक्टली डिस्काउंट बोल दोगे तो उसे लगेगा अरे यार ये तो सबको देते हैं। आपने नेगोशिएशन के बाद बोला कि सर देखो मैं खुद चाह रहा हूँ कि आप इसको लीजिए, आप आए हैं, आपने इतना समय बिताया, लेकिन मेरे हाथ में ये नहीं है, अब मैं आपकी तरफ से कोशिश कर लेता हूँ। फिर वो फ़ोन किया या पीछे गया, थोड़ी देर में मस्ती में घूम घाम के आ गया और आपको बोला कि देखो सर चलो डन हो गया, आप चलिए खरीद लीजिए, आपकी बात हो गई है, बधाई हो। तो आपने उस बंदे को वो प्रोडक्ट बेच दी और उसको लगा कि मेरा ये फ़ायदा हो गया, ये तो मेरी तरफ है। सिमिलरली आपको कई बार एक डिफरेंशिएशन क्रिएट करना पड़ता है कि ऐसी चीज़ और कहीं नहीं है। कोलगेट ने क्या किया कि आपके टूथपेस्ट में नमक है, क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? पता है किसी के टूथपेस्ट में नमक नहीं था, उसने नमक वाला टूथपेस्ट ले आया। बाबा रामदेव साहब जब से आए तब से you know जड़ी बूटियाँ और ये केमिकल का विरोध ये करके उन्होंने जड़ी बूटियाँ केमिकल रहित बोल के सबको बता दिया कि सब केमिकल यूज़ करते हैं। अब सारे लोग एंटी हो गए, बाबा का प्रोडक्ट यूज़ करने लगे, चलो भाई केमिकल तो नहीं ऑर्गेनिक है। तो आपको थोड़ा सा डराना भी पड़ता है। किसी आप ऑर्गेनाइजेशन में हैं और वहाँ पे मान लीजिए आप एक स्कूल में फॉर एग्जांपल आपका बच्चे, किसी का बच्चा आया एडमिशन लेने और आपने बोला कि हमारे यहाँ तो डिसिप्लिन बहुत तगड़ा है, बाकियों की तरह नहीं है कि लड़के लड़कियाँ घूम रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, ड्रग्स यूज़ करते हुए पकड़े गए, क्लास बंक करते हुए पकड़े गए, यानी आपने एक तरह से पेरेंट के दिमाग में डर बैठा दिया कि वहाँ पे अगर आप जाओगे तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, हमारे यहाँ नहीं है।
आपने डर दिखा के उनको नीड क्रिएट कर ली। तो आपको नीड क्रिएट करना है और नीड क्रिएट करने के लिए ये सारे टेक्निक्स होते हैं। सो आई होप ये छोटी सी सीरीज़ आपको अच्छी लगी होगी। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और अगर आ, और भी वीडियोस आपको चाहिए तो कमेंट ज़रूर करिएगा, मैं कोशिश करूँगा उसको बनाऊँ। Thank you very much, bye.